नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। lucknow के बीकेटी स्थित एसआर ग्लोबल कॉलेज के हॉस्टल में संदिग्ध परिस्थितियों में आठवीं में पढ़ने वाली छात्रा प्रिया राठौर की मौत को दो हफ्ते से ज्यादा हो गए, लेकिन अब तक राजधानी के नॉर्थ जोन की पुलिस के हाथ खाली है। संदिग्ध मौत, कॉलेज प्रबंधन का बयान पलटना और पोस्टमार्टम में मौत का खुलासा भी नहीं करना बड़ा सवाल खड़ा करता है। बहरहाल इस पूरे विषय पर प्राइम टीवी ने DCP north SM Qasim Abidi से कई बिंदुओं पर बातचीत की है। इस दौरान उनसे जाना कि अब तक पुलिस के हाथ खाली क्यों है और दोषियों को पुलिस कब तक गिरफ्त में लेगी और क्या कार्रवाई करेगी। देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
lucknow में 20 जनवरी को प्रिया राठौर की मौत हो जाती है और उसके हॉस्टल परिसर में तमाम जो है जवाब आते हैं। संदिग्ध परिस्थितियों में उसकी मौत हो जाती है। पुलिस तफ्तीश करती है, लगातार पुलिस तफ्तीश कर रही है और तमाम जो परत दर परत खोली। हमारे साथ बात करने के लिए DCP north SM Asim Kabdi ji हैं, इनसे ही बात करते हैं। सर आ, क्या हो गया सर, अभी तक तकरीबन दो हफ्ते हो चुके चुके हैं, अभी तक मामले के खुलासा क्यों नहीं?
दिनांक 20 जनवरी को थाना क्षेत्र बीकेटी में संदिग्ध परिस्थितियों में प्रिया राठौर जो बच्ची है इसकी इस, इस, इसकी इसकी मौत हुई थी और उसके बाद तत्काल परिजनों की तहरीर के आधार पर इसमें अभियोग पंजीकृत किया गया था और उसके बाद लगातार आ, हम लोग इस इस पूरे इस पूरे घटनाक्रम में क्या क्या एंगल क्या शामिल थे उन तमाम एंगल्स पर हम लोग उन तमाम बिंदुओं पर जांच कर रहे हैं। इसमें हम लोगों ने फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स और प्लस मेडिको लीगल एक्सपर्ट्स इनकी भी ओपिनियन जानने के लिए इसमें हम लोगों ने सीन रिक्रिएशन भी करवाया और इसके अतिरिक्त कुछ हम लोग को जो इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक एक्टिविटी है जैसे चैट्स हैं और ये सब सारी चीज़ें भी हम लोग को एज ए एविडेंस हम लोग को मिली कि क्या मनोदशा थी, ये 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 जानना उसका ये आवश्यक है कि उससे पहले क्या हुआ और उस दौरान क्या हुआ। तो जितने भी जितने भी सिनेरियो हैं हम सभी सिनेरियो को लेकर के चल रहे हैं। अभी किसी भी सिनेरियो को हम लोगों ने रूल आउट नहीं किया है और जो भी होगा वो साइंटिफिक एविडेंसेस और साक्ष्य के आधार पर ही किसी निष्कर्ष पर हम लोग पहुंचेंगे और निश्चित तौर पर इस पूरे घटना का जल्द इसका अनावरण होगा, किन परिस्थितियों में उसकी मौत हुई और क्या कारण थे जिनके कारण मौत हुई, इन सब चीज़ों का जवाब जो है वो समय आने पर इनका मिल मिल जाएगा। इसमें
सर, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में लड़की की जो रीढ़ की हड्डी में चोट आई है और तमाम जो उंगलियां हैं वो भी टूटी नजर आ रही हैं। वहीं लगातार जो कॉलेज प्रबंधन है वो अपने जवाब बदल रहा है, तो सर इसमें कहीं कॉलेज प्रबंधन की भूमिका भी संदिग्ध लग रही है क्या सर?
जैसा मैंने बताया है कि सभी बिंदुओं पर जो भी परिवारजन ने जिन चीज़ों पर संशय की स्थिति बताई थी कि इस चीज़ पे लेकर के उनको डाउट है, उन तमाम बिंदुओं की गहनता से जांच कर रही, की जा रही है। और इसमें जो कॉलेज प्रबंधन में जितने भी लोग हैं उन सभी लोगों के बयान लिए गए हैं और उनको इलेक्ट्रॉनिक और सर्वेलांस के माध्यम से उन बयानों को क्रॉस चेक भी किया जा रहा है। जैसा मैंने कहा, मैं दोबारा उसी चीज़ को रिपीट करना चाहूँगा कि सभी साक्ष्य, physical evidences as well as scientific और इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस, इनके आधार पर और प्लस जो एक्सपर्ट जो विटनेसेस हैं उनके आधार पर ही हम लोग किसी निष्कर्ष पे पहुंचेंगे। जैसा कि मैंने बताया है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो चीज़ों आई, जो, जो, जो चीज़ें आई हैं, उस, उस चोट, वो, वो चोट किस तरीके से कारित हो सकती है, आ, वो हथियार की चोट है या वो, या वो, या वो किसी अन्य चीज़ों से कारित हो सकती है, वो सारी चीज़ों को हम लोग अभी कंसिडरेशन में ले रहे हैं। और जैसा मैंने बताया है कि जब आ, इसमें एक्सपर्ट ओपिनियन आने के बाद ही हम लोग किसी निष्कर्ष पर इस पर पहुंचेंगे।
सर, एक चीज़ और थी, क्या पुलिस किसी के दबाव में है सर?
जी नहीं, जैसा मैंने बताया है कि हम लोग एविडेंस के आधार पर काम कर रहे हैं, साक्ष्य के आधार पर काम कर रहे हैं और लगातार दबाव की कोई बात नहीं है। तत्काल इसमें अभियोग पंजीकृत किया गया था और राइट फ्रॉम डे वन हम ये क्लोज सुपरविजन में इसको, इसको रखा जा रहा है, इस पूरे विवेचना को, क्योंकि ये एक महत्वपूर्ण ये घटना है। तो इसको, इसको हम लोग जितनी भी एफिशिएंटली इसको, इस चीज़ को टैकल किया जा रहा है और साक्ष्य के और एविडेंसेस के आधार पर ही हम लोग इस विवेचना में, इस विवेचना को, इस विवेचना को किसी अंतिम मुकाम तक पहुंचाएंगे। अभी ये कहना, ये कहना उचित नहीं होगा कि इसमें क्या निष्कर्ष निकलेगा, बट जो भी निष्कर्ष निकलेगा वो एविडेंसेस के आधार पे निकाल, निकाला जाएगा।
सर, जो लड़की के परिजन हैं, जसराम से भी हमारी बात हुई थी, वो फिलहाल पुलिसिया कार्यशैली से थोड़े से संतुष्ट नहीं है, तो सर उनको संतुष्ट कैसे किया जाएगा, क्योंकि परिजन हैं, उन्होंने अपनी बेटी खोई है, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा सवाल वो भी पुलिस पे उठा रहे हैं, lucknow पुलिस पे, क्योंकि दो हफ्ते से ज़्यादा हो गए और lucknow पुलिस हमेशा से मानी जाती है कि तेज़ तर्रार पुलिस है, तमाम पुलिसिंग अच्छी होती है यहाँ पर, राजधानी की पुलिस है, उसके बावजूद भी सर अभी तक दो हफ्ते हो गए हैं, उसके बावजूद भी वो संतुष्ट नहीं है। सर, उनको किस तरह से संतुष्ट किया जा रहा है?
देखिए, डे वन से हमारा ये उद्देश्य था कि जो भी विवेचना हो रही है उसके सभी पहलुओं को वादी के साथ उसको शेयर किया जाए, कोई भी चीज़ ऐसी ना हो जो कि लगे कि इसको पुलिस छुपा रही है। और आज की डेट में भी मैं कह रहा हूँ कि जो भी हमने सीन रिक्रिएशन कराया उसमें वादी को उसमें हम लोगों ने बुला करके उनके सामने चीज़ें हुई हैं जिससे कि कोई संशय की स्थिति ना उत्पन्न हो।
आगे भी जो भी चीज़ें होंगी वो एविडेंसेस के आधार पर होंगी, बट उनके साथ वो चीज़ें हम शेयर करेंगे। विवेचना का कोई भी आ, कोई भी पहलू ऐसा नहीं होगा जिसके बारे में उन्हें उन्हें बताया नहीं जाएगा या उनके साथ शेयर नहीं किया जाएगा। आ, मेरा यही कहना है कि अभी तक जो हमारी विवेचना है आ, वो सही डायरेक्शन में जा रही है और आगे भी जो भी हम लोग विवेचनात्मक कार्रवाई करेंगे उसमें वादी को वादी को साथ लेकर के ही हम लोग आगे की विवेचनात्मक कार्रवाई करेंगे।
सर, किसी की गिरफ्तारी हुई अभी तक इस मामले में?
नहीं, अभी तक गिरफ्तारी किसी की नहीं हुई है, बट बहुत सारे लोगों से इसमें पूछताछ की गई है, बहुत सारे लोगों के इसमें बयान अंकित किए गए हैं, कई सारे साइंटिफिक जो एविडेंसेस हैं वो कलेक्ट किए गए हैं, लेकिन अभी गिरफ्तारी किसी की नहीं हुई है।
सर, चूँकि आपका जोन लगता है तो जिम्मेदारी आपकी बनती है, तो क्या लगता है सर कि पुलिस इस घटना का खुलासा कब तक कर पाएगी या कब तक आप इस पूरी घटनाक्रम को खुलासा करेंगे, जो भी दोषी है या फिर जो भी जिस वजह से उसकी मौत हुई है उसका पूरा सा खुलासा हो पाएगा?
हाँ, निश्चित तौर पर निश्चित तौर पर ये घटना महत्वपूर्ण है और इसको हम लोग पूरी गंभीरता गंभीरता से इसको इस विषय को हम लोग लेकर के आगे बढ़ रहे हैं और बहुत जल्द इस पूरी घटनाक्रम का इसका अनावरण होगा। समय सीमा दे, देना मेरे हिसाब से उचित नहीं होगा, because कई सारी चीज़ें हैं जो हम लोग भी दूसरों के ऊपर आश्रित रहते हैं, रिपोर्ट्स हैं, एविडेंसेस हैं, बट हाँ, निश्चित तौर पर मैं यही कहना चाहूँगा कि इसको बहुत जल्द हम लोग इस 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 घटना का अनावरण करेंगे और जो भी मृत्यु का कारण है उसके बारे में आ, हम लोग सही निष्कर्ष तक तभी पहुँच पाएंगे।
सर, एक आखिरी सवाल था, कॉलेज प्रबंधन लगातार जवाब मतलब अपनी जवाबदेही बदल रहा है, कभी कहता है कि लड़की जो है टहलने के दौरान मौत हुई, फिर कभी कहता है कि शायद छत से गिरने से मौत हुई। सर, ये बहुत बड़ा सवाल होता है पुलिस की जांच के लिए, क्योंकि सर आप लगातार जांच कर रहे हैं, आप मौके पे पहुंच रहे हैं, वहां पर आपने चीज़ों को देखा, उसके बावजूद भी सर कॉलेज प्रबंधन का इस तरह से जवाब देना कहीं ना कहीं संदिग्ध होता है कि नहीं होता सर?
जैसे मैंने बताया है कि क्योंकि ये घटना ऐसी थी जिसमें कोई प्रथम साक्षी नहीं था, कोई डायरेक्ट एविडेंस विटनेस नहीं था इसका। जिसने भी जिसने भी देखा वो आवाज़ सुनी और आवाज़ के बाद फिर उसने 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 वार्डन को बताया, वार्डन ने फिर अन्य लोगों को बताया। तो इसमें कई सारे मल्टीपल चैनल्स इस्तेमाल हुए कम्युनिकेशन के और एक दूसरे से कम्युनिकेशन क्या हुआ उस चीज़ों को हम लोगों ने रिकॉर्ड किया है। जैसा मैंने बताया है कि आ, सभी चीज़ों को कोरिलेट किया जा रहा है और उसके बाद ही हम लोग किसी निष्कर्ष तक पहुंच पाएंगे।
ठीक है सर, बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे हमारे साथ DCP north SM Kasim Abidi sir ji, जिन्होंने साफ तौर पर बताया कि जो प्रिया राठौर की मौत हुई है उसका बहुत जल्द ही पुलिस पुलिस खुलासा करेगी और जो भी दोषी होंगे उनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। कैमरामैन नीरज के साथ सागर थापा, प्राइम टीवी lucknow.
इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।